नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और आइए 23 नवंबर 2019 के करंट अफेयर की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, नवंबर 2019 में विश्व दर्शन शास्त्र दिवस कब मनाया गया, यानी कि वर्ल्ड फिलोसफी डे की बात हो रही है, तो ये मनाया गया है 21 नवंबर को, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। यूनेस्को के द्वारा इस दिवस की घोषणा की गई थी और इसके बारे में आपको ये याद रखना है कि ये हर वर्ष 21 नवंबर को नहीं मनाया जाता है, नवंबर माह के तीसरे गुरुवार को ये मनाया जाता है। तो याद रखिएगा, विश्व दर्शन शास्त्र दिवस इस वर्ष 21 नवंबर को मनाया गया है। कल एक प्रश्न का उत्तर मैंने आपको गलत बता दिया था, तो उसको आप लोग यहाँ पर करेक्ट कर लीजिए। कल मैंने आपको बताया था कि आर राजा गोपाल ये आंध्र प्रदेश के नए मुख्य सूचना आयुक्त बने हैं, जबकि ये बने हैं तमिलनाडु के। बाकी दो चीज़ें जो मैंने आपको बताई थी, मुख्य सचिव नीलम साहनी और लोकायुक्त पी लक्ष्मण रेड्डी, ये आंध्र प्रदेश के ही बने हैं, तो इसे आप करेक्ट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, ISSF यानी कि इंडियन शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन विश्व कप 2019 में मनु भाकर ने कौन सा पदक जीता? तो मनु भाकर का नाम आए तो आप समझ जाइए कि इन्होंने जीता है स्वर्ण पदक, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और इन्होंने ये जो स्वर्ण पदक है यह 10 मीटर पिस्टल एयर स्पर्धा में जीती है। चलिए आपके लिए यहाँ पर एक प्रश्न है, आपको बताना है कि मनु भाकर किस राज्य से हैं। मनु भाकर किस राज्य से हैं? मनु भाकर के अलावा अन्य दो स्वर्ण पदक भारत को और मिले। एक तो जीता एलावेनिल बेलारिवन, तो ये एक महिला हैं, इन्होंने भी 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक जीता और दिव्यांश सिंह पंवार ने 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक जीता है। तो इन दोनों ने राइफल में जीता और मनु भाकर ने पिस्टल में ये पदक जीते हैं। तो यहाँ पर आप इन तीनों को देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, दूसरे भारत आसियान इनोटेक समिट 2019 का आयोजन किस देश में किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है फिलीपींस में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। 20 से 22 नवंबर तक इसका आयोजन किया गया और आयोजन किसने कराया? एक तो है फिक्की और दूसरा है हमारे यहाँ का विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग। तो इनके द्वारा फिलीपींस में भारत आसियान इनोटेक समिट 2019 का आयोजन किया गया। अगला प्रश्न है, स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण पुरस्कार 2019 में किस राज्य को शीर्ष स्थान मिला है? तो यहाँ पर शीर्ष स्थान मिला है तमिलनाडु को, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। हरियाणा इसमें दूसरे स्थान पर रहा और गुजरात यहाँ पर रहा है तीसरे स्थान पे। जिस प्रकार से आप लोगों ने पढ़ा होगा कि एक स्वच्छ सर्वेक्षण आया था जिसमें सबसे साफ शहर था भारत का इंदौर, दूसरे स्थान पे छत्तीसगढ़ का अंबिकापुर था। इसी प्रकार से ये भी जारी किया गया और इसमें ग्रामीण इलाकों को कंसीडर किया गया है।
तो याद रखिएगा तमिलनाडु सबसे साफ राज्य रहा, मतलब कि यहाँ के जो गांव हैं वे सबसे ज़्यादा साफ रहे। हरियाणा दूसरे स्थान पे और गुजरात रहा तीसरे स्थान पे। अगर हम लोग जिलों के अनुसार बात करें तो सबसे पहले स्थान पे रहा तेलंगाना का पेद्दापल्ली जिला, फरीदाबाद जो कि है हरियाणा का दूसरे स्थान पे रहा और हरियाणा का ही रेवाड़ी रहा है इसमें तीसरे स्थान पे। एक इसमें कैटेगरी और दी गई जो कि थी सर्वाधिक नागरिक भागीदारी वाला, तो सफाई में सर्वाधिक नागरिक भागीदारी रही उत्तर प्रदेश राज्य की। और ये जो पुरस्कार हैं ये दो मंत्रियों के द्वारा दिए गए। एक तो है हमारे कैबिनेट रसायन और उर्वरक मंत्री DV Sadananda Gowda और दूसरे हैं राज्य जल शक्ति मंत्री जो कि हैं रतन लाल कटारिया। अगला प्रश्न है, सेबी ने पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सेवाओं के ग्राहकों के लिए न्यूनतम जो निवेश की सीमा है इसको बढ़ा करके कितना किया? तो सेबी के द्वारा जो यहाँ पर पहले निवेश की सीमा थी ये थी 25 लाख, लेकिन अब सेबी के द्वारा इसे बढ़ा करके 50 लाख कर दिया गया है, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। सेबी जिसका पूरा नाम है भारतीय विनियामक व प्रतिभूति बोर्ड, इसकी स्थापना हुई थी 12 अप्रैल 1988 को, लेकिन इसे एक कार्यकारी निकाय का दर्जा मिला था 30 जनवरी 1992 को। मुख्यालय इसका है मुंबई में और अध्यक्ष इसके हैं अजय त्यागी। और हाँ, कई लोगों के बार बार ये सवाल होते हैं कि ऐप का लिंक बताइए, ऐप का लिंक बताइए, तो मैं आपको बता दूं ऐप अभी लाइव नहीं हुआ है, अभी उसकी टेस्टिंग चल रही है और उसमें डेटा अपलोड किया जा रहा है। जब ऐप लाइव हो जाएगा तो उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना के आपको बता दूंगा कि क्या क्या उसमें फीचर हैं और क्या क्या उनमें फंक्शन है। लेकिन जैसा मैंने सोचा है अगर उसके अनुरूप हुआ तो करंट अफेयर के लिए आपको पूरे प्ले स्टोर में उससे बेस्ट ऐप नहीं मिलेगी। अगला प्रश्न है, नवंबर 2019 में किसे अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया? तो ये जो पुरस्कार है ये मिला दो लोगों को, एक तो है डिबिना मलोम और दूसरी है ग्रेटा थनबर्ग, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ग्रेटा थनबर्ग के बारे में आपने सुना ही होगा, ये पर्यावरण एक्टिविस्ट है स्वीडन की। और डिबिना मलोम की बात करें तो ये एक शांति राजदूत हैं कहाँ की, कैमरून की। और जो बोको हराम नाम के एक आपने संगठन के बारे में सुना होगा, इसके विरुद्ध इन्होंने काफ़ी काम किया, तो इसके लिए डच बाल अधिकार संस्थान के द्वारा इन दोनों को ये पुरस्कार दिया गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है डिबिना मालोम। ग्रेटा थनबर्ग अभी प्रेजेंट नहीं थी क्योंकि वे अभी नाव से वो चलती हैं, तो वो जा रही हैं स्पेन, तो उनके स्थान पे ये जर्मनी की कोई हैं जिन्होंने आकर के पुरस्कार को रिसीव किया।
अगला प्रश्न है, नवंबर 2019 में विश्व टेलीविजन दिवस कब मनाया गया, यानी कि वर्ल्ड टेलीविजन डे की बात हो रही है, तो ये मनाया गया 21 नवंबर को, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन भी करेक्ट होगा। ये जो वर्ल्ड टेलीविजन डे होता है 1996 में संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा घोषित किया गया था। और क्यों मनाया जाता है इसी दिन? क्योंकि जो सबसे पहला विश्व टेलीविजन फोरम हुआ था वह 21 नवंबर 1996 को ही आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न है, किस शहर की पुलिस ने साइबेरा नाम के एक ह्यूमैनॉइड रोबोट को लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया गया है विशाखापट्टनम की पुलिस के द्वारा, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। साइबेरा जो कि एक शॉर्ट फॉर्म है, इसका पूरा नाम है साइबर इंटरैक्टिव रोबोटिक एजेंट, यानी कि साइबर सुविधाओं के लिए है। मान लीजिए अगर आपको किसी प्रकार की कोई कंप्लेन करनी है तो इस पर आप देख सकते हैं डिस्प्ले लगा हुआ है, तो आप इस पर इनपुट करके भी डेटा अपना या जो भी आपकी रिपोर्ट है वह दर्ज कर सकते हैं, या फिर अगर आप इसको यूज़ करने में सक्षम नहीं है तो डायरेक्टली आप इससे बात करके उस रिपोर्ट को दर्ज कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी इस्लामिक सभा जिसका नाम है आलमी तबलीगी इज्तिमा, इसकी शुरुआत कहाँ हुई? तो इसकी शुरुआत हुई है मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। और ये 4 दिवसीय आयोजन होगा। 1944 में पहली बार भोपाल में ये आयोजित की गई थी और ये जो इस बार हो रही है कहाँ पर? भोपाल में। इसमें 54 देशों से 10 लाख लोग आएंगे। पहली बार जब ये हुआ था तो उसमें मात्र आए थे 14 लोग। अगला प्रश्न है, न्यूजन मोबिलिटी समिट 2019 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो इसका आयोजन होगा मानेसर जो कि है गुरुग्राम में। तो इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। और गुरुग्राम जो है ये हमारे अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय भी है। तो एक ही हमारे यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय है, वह है गुरुग्राम में। और ये जो न्यूजन मोबिलिटी समिट होगा इसका आयोजन the international centre for automotive technology के द्वारा किया जाएगा। उद्घाटन कौन करेंगे? हमारे MSME और रोड हाईवे व परिवहन मंत्री नितिन गडकरी, जिनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है नागपुर। अगला प्रश्न है, किस राज्य की सरकार ने 30 वर्षों के बाद नई भूमि नीति 2019 जारी की? तो ये जारी की है असम की सरकार ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। तो बस आपको सिंपली ये याद रखना है कि इन्होंने एक नई लैंड पॉलिसी लॉन्च की है। अगला प्रश्न है, किस राज्य की सरकार ने YSR Matsyakara भरोसा योजना लॉन्च किया? तो मैंने आपको बताया ही था कि अगर YSR का नाम आ जाए तो आप तुरंत समझ जाइए ये किया है आंध्र प्रदेश ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अब 21 नवंबर को मनाया गया विश्व मत्स्य दिवस। तो विश्व मत्स्य दिवस के अवसर पर यहाँ के जो CM है जगन मोहन रेड्डी, इनके द्वारा इस योजना को लॉन्च किया गया। अब इसमें होगा क्या?
इसमें होगा ये कि जून की अवधि के दौरान जब मछुआरे समुद्र में नहीं जा पाते हैं और जब कभी समुद्र में जाने पर उनके ऊपर प्रतिबंध होता है किसी कारणवश, तो उस दौरान सरकार के द्वारा उन्हें 10,000 की वित्तीय सहायता दी जाएगी। इसके अलावा उन्हें 9 रुपये पर लीटर डीजल में सब्सिडी मिलेगी, जो पहले थी 6 रुपये पर लीटर, वो अब बढ़ा के 9 रुपये पर प्रति लीटर कर दी गई है। और इसके योग्य कौन होंगे? जिनकी आयु 21 से 60 वर्ष के बीच होगी। अब इस बीच आंध्र प्रदेश की सरकार के द्वारा कई सारी योजनाएं आई हैं, तो आइए एक बार उनको हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले इनकी एक योजना है अम्मा ओडी। अम्मा ओडी मुख्य रूप से उन माताओं को मिलेगा जो अपने बच्चों को स्कूल भेजेंगी, तो इन्हें प्रत्येक वर्ष 15,000 रुपये मिलेंगे। इसी प्रकार की एक योजना है गुजरात में वाली डिग्री योजना, राजस्थान में है आपकी बेटी योजना, और अभी यूपी की सरकार ने शुरू की है कन्या सुमंगला योजना। तो ये सारी इसी प्रकार की योजनाएं हैं। फिर इन्होंने शुरू किया था YSR Navodayam, और ये जो योजना है MSME क्षेत्र में जो भी उनका लोन है, यानी कि जो फैक्ट्री है या जो कंपनियां हैं उनका लोन है, उसको जल्दी से पे करने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई थी। फिर इन्होंने शुरू किया था YSR वाहन मित्र, तो इसके अंतर्गत जो भी आंध्र प्रदेश के ड्राइवर हैं उन्हें 10,000 रुपये प्रति वर्ष दिया जाएगा, 5 वर्षों तक वित्तीय सहायता मिलेगी। फिर इन्होंने शुरू किया YSR Rythu Bharosa. YSR Rythu Bharosa के अंतर्गत किसानों को 3 किस्तों में 13,500 रुपये दिए जाएंगे। और फिर एक योजना थी YSR कांति बेलगू, इसके अंतर्गत आंखों की मुफ्त जांच की जाएगी। अगला प्रश्न है, केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने किस प्रजाति के आवासों को संरक्षित क्षेत्र घोषित करने का आदेश दिया है? ये प्रजाति है गोडावन, जिसे हम सोहन चिड़िया या फिर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के नाम से भी जानते हैं, और ये राजस्थान का राजकीय पक्षी है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। और अगर हम लोग IUCN की रेड लिस्ट की बात करें तो ये इसमें क्रिटिकली इंडेंजर्ड की कैटेगरी में है। अगर आपको याद हो तो जब हमारे यहाँ पर UNCCD का COP 14 हुआ था, कहाँ पर? नई दिल्ली में, उस दौरान उसमें एक रेजुलेशन आया था, यानी कि उसमें ये बताया गया था कि भारत से 3 ऐसे जानवर हैं जो कि विलुप्त हो चुके हैं, यानी कि वहाँ पर यह मान लिया गया था कि ये तीनों विलुप्त हो चुके हैं। उनमें तो एक था ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, एक था इंडियन हमारा जो भारतीय चीता है, और एक थी पिंक सिर की बतख। तो इन्हें विलुप्त घोषित कर दिया गया था UNCCD की जो बैठक हुई थी। ये आप देख सकते हैं, ये है गोडावन। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट 2019 का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो इसका आयोजन होगा मणिपुर में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। 22 से 25 नवंबर तक इसका आयोजन किया जाएगा।
और इसके अंतर्गत मुख्य रूप से जो भी हमारे उत्तर पूर्वी राज्य हैं उनमें पर्यटन स्थलों के ऊपर ये आधारित होगा। उद्घाटन इसका पर्यावरण और संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल करेंगे, जो कि एमपी के दामोह से सांसद हैं, और मणिपुर के सीएम एन बीरेन सिंह के द्वारा किया जाएगा। अगला प्रश्न है, किस देश ने भारत को $1 बिलियन में 13 MK45 naval gun खरीदने को मंजूरी दी है? तो इस देश का नाम है यूएसए, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। तो 7200 करोड़ रुपए में ये मंजूरी दी गई है। गन का नाम आपको याद रखना है MK45, और ये मुख्य रूप से नौसेना के लिए एक गन है। निर्माण इसका किसने किया है? तो इसका निर्माण किया है BAE system and armament company. अब देखिए, ये जो गन भारत ने खरीदा है ये यूएसए से नहीं खरीदा है, भारत ने इसे खरीदा है वहाँ की एक कंपनी से, लेकिन कंपनी से खरीदने से पहले यूएसए की सरकार की अनुमति जरूरी होती है। अब इस गन की बात करें तो इसकी रेंज है 36 किलोमीटर। इसके अलावा कुछ चीज़ें आपको और याद रखनी है, जैसे कि यूएसए की एक कंपनी है जिसका नाम है बोइंग। इससे भारत ने 22 अपाचे हेलीकॉप्टर के लिए समझौता किया था, जिसमें से 6 भारत को मिली है। राफेल जेट जिसे बनाया है फ्रांस की डसाल्ट एविएशन ने, और 36 के लिए समझौता हुआ था, भारत को मिला है एक। फिर एक है स्पाइस 2000, ये कौन बनाया है? ये बनाया है एक कंपनी है इजराइल की जिसका नाम है रफाल एयर डिफेंस सिस्टम, इसके द्वारा इसका निर्माण किया गया है। तो याद रखिएगा, इन सभी के बारे में किसी से भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। और अगर हम लोग MK45 की बात करें तो ये आप उसकी इमेज देख सकते हैं, ये मुख्य रूप से हमारे शिप के ऊपर इंस्टॉल किया जाता है। अगला प्रश्न है, विश्व सीमा शुल्क संगठन की 29वीं RCP बैठक का आयोजन कहां पर हुआ? तो इसका आयोजन हुआ पुडुचेरी में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। और ये जो आयोजन था एशिया प्रशांत क्षेत्र के लिए किया गया। और एक चीज़ आपको याद रखना है कि पुडुचेरी में एक बीच है जिसका नाम है पैराडाइज बीच, तो इस पैराडाइज बीच को नो प्लास्टिक जोन डिक्लेयर किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। और गोवा राज्य की सरकार ने यह घोषणा की है 2021 से सभी प्लास्टिक के यूज पर प्रतिबंध लगाने की। अगला प्रश्न है, लेफ्टिनेंट शिवांगी भारतीय नौसेना की पहली महिला पायलट बनी, तो ये किस राज्य से है? तो ये है बिहार राज्य से, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अब इनका भी ऑपरेशनल प्रशिक्षण चल रहा है, ये पूरा होने के बाद में 2 दिसंबर से ये भारतीय नौसेना में अपनी सेवा देंगी। इसके अलावा कुछ महिलाएं और हैं जिनका नाम आपको याद रखना है, जैसे कि एक तो थी कोई लकड़ा करके, नाम थोड़ा सा मैं भूल रहा हूँ, तो वो थी पहली का वाणिज्यिक पायलट। इसके अलावा एक थी अंजलि सिंह जो कि एयर अताशे बनी थी, एक है ज्योति करके, ये बनी है सेशल्स में भारतीय सेना की एक जज एडवोकेट जनरल। तो इनके नाम भी आपको याद रखने हैं।
अगला प्रश्न है, रक्षा अनुसंधान व विकास परिषद अपने कितने पेटेंट को शुल्क मुक्त करेगा? अब सबसे पहले आप समझिए पेटेंट होता क्या है। मान लीजिए कोई कंपनी है, इसके द्वारा कोई खोज की जाती है और उस खोज के दौरान कोई खोज की जाती है या कोई डिस्कवरी की जाती है। मान लीजिए इसने कोई दवा बनाई या किसी प्रकार का कोई इक्विपमेंट बनाया, तो किस प्रकार से इस इक्विपमेंट को बनाया है, अगर कोई व्यक्ति बिना या कोई कंपनी बिना इनके परमिशन के इससे इसी प्रकार से यानी कि इन्हीं चीज़ों का यूज करके वह भी वही सामान बनाती है, तो उसके ऊपर ये जो मुख्य कंपनी है मुकदमा कर सकती है। तो यहाँ पर अगर किसी को उसका यूज करना है तो फिर कुछ रॉयल्टी या फिर शुल्क देना होता है। तो इसी प्रकार से 450 पेटेंट थे रक्षा अनुसंधान और विकास परिषद यानी कि DRDO के पास में, और अब DRDO ने इसे शुल्क मुक्त कर दिया है। तो अब इसको जब शुल्क मुक्त कर दिया है तो इसके जो भी फायदे होंगे वे भारत को मिलेंगे, क्योंकि जो भी हमारे यहाँ पर घरेलू कंपनियां हैं वह इनका यूज कर सकती हैं। DRDO जिसकी स्थापना 1958 में हुई थी, मुख्यालय इसका मुंबई में है और जी सतीश रेड्डी इसके अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न है, किस राज्य की सरकार ने स्कूलों में और उसके 50 मीटर के क्षेत्र में जंक फूड की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो इससे पहले FSSAI ने किया था और अब इसके बारे में घोषणा की है गुजरात राज्य की सरकार ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगला और आज की वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि किस कंपनी ने K-12 education transformation framework launch किया है? तो ये लॉन्च किया है माइक्रोसॉफ्ट ने, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन बी करेक्ट होगा। और इसके अंतर्गत जो हमारे भारत के स्कूल हैं उनका डिजिटल रूपांतरण करेगी माइक्रोसॉफ्ट, और किस प्रकार से शिक्षा में टेक्नोलॉजी का यूज किया जाए या फिर उसका समावेश किया जाए, इसके ऊपर माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा काम किया जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट जिसकी स्थापना 4 अप्रैल 1945 को हुई थी, संस्थापक इसके दो लोग हैं, दोनों के नाम आपको याद रखने हैं, एक तो है बिल गेट्स और एक है पॉल एलन। CEO इसके हैं सत्या नडेला, और सत्या नडेला के बारे में भी हम लोगों ने कल ही डिस्कस किया था कि ये फॉर्च्यून के सबसे नंबर 1 CEO हैं। चलिए कल के प्रश्नों के उत्तर हम देख लेते हैं। कर्नल चिमांग रिनचेन पुल ये है लद्दाख में, कहाँ पर? लद्दाख में श्योक नदी के किनारे, और इसका उद्घाटन किया रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एक और पुल का उद्घाटन किया है जो कि है सिसरी नदी ब्रिज, ये कहाँ पर किया? अरुणाचल प्रदेश में। सुल्तान जोहर कप 2019 हॉकी टूर्नामेंट जीता ग्रेट ब्रिटेन ने भारत को हरा करके, और आयोजन शायद इसका हुआ था मलेशिया में। प्रो कबड्डी लीग 2019 की विजेता टीम रही है बंगाल वॉरियर्स, और इसने हराया किसे? दिल्ली दबंग को। भारत के 65वें ग्रैंड मास्टर बने हैं रौनक साधवानी, ये है नागपुर के और नागपुर है महाराष्ट्र में। सर्वाधिक प्रतिष्ठित वरिष्ठ नागरिक सम्मान किसे मिला है? के पराशरण को। आज की वीडियो से आपके लिए प्रश्न है, डिजिटल नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? वार्षिक निवेश फोरम का आयोजन किस देश में किया गया? इसमें हमारे पीएम ने हिस्सा लिया था।
भारत में फीड our future programme किसके द्वारा शुरू किया गया? दुनिया का सबसे पुराना ज्ञात प्राकृतिक मोती किस देश में मिला है? और किस खिलाड़ी को Vogue sportsman of the year, sport women of the year का पुरस्कार मिला है? तो इन प्रश्नों के उत्तर आपको कमेंट सेक्शन में देने हैं और आज शाम की जो वीडियो होगी उसमें हम स्पोर्ट करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। तो स्पोर्ट करंट अफेयर के भाग 1 को आज हम शाम को डिस्कस करेंगे। Thanks for listening. जय हिंद, जय भारत और सबसे ज़रूरी कि पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।